सवाइपूर्षेत्र के श्रीपूर गाओं में बलय समाज के दुआरा वीज उद्यापन को लेकर आज बाबा रामदेव की शोवायात्रा के साथ जल कलश यात्रा निकाली गई कल शनीवार को बीज का उद्यापन किया जाएगा बाबा रामदेव कमीटी की सदस्यों ने बताया कि श्रीपूरा गाओं में बलाई समाज की महिलाओं ने सामुई करूप से बीच का विरत उपवास रखा जिसका उध्यापन कल शोरा मार्श शनिवार को किया जाएगा इससे पूर्व आज शुकरवार को प्राते 10-15 बजे बाबा रामदेव जी की शोबायात्रा मेवाड की गंगा कहे जाने वाली वनास नदी किनारे पहुँची जा हवनकुण में बैठने वाले जोडों का शुद्धिकरन करने के साथ ही पूज़ अर्चना वे आरती के बाद कलश यात्रा शुरू हुई कलश यात्रा में 31 महिलाय सिर पर कलश धारन कर शामिल हुई शुबायात्रा वे कलश यात्रा गाजे बाजे वे ढोल नगाडों के साथ प्रारम हुई जो गाउं के विभिन मार्गों से होते हुए बाबर रामदेव मंदिर पर पहुँची शुबायात्रा में महिलाय, यूवक, यूवतिया सभी भक्त नाचते गाते हुए एक साथ चल रहे थे वही आज दोपेर बाद पंडित राजु महराज की वेदिक मंत्रोचार के साथ हवन चुरू करेंगे मैं हर्षोल से अयोध्या पैडल जा रहा हूँ और इधर इधर ने यह गाम का नाम पूर इधर मेरा हिंदू परिशत ने मेरा वानपूर्वक स्वागत किया वह बजल हुआ का मैं जन्यवाद मानता हूँ याए स्री राव आप उहां से कब निकले हूँ मैं अर्षोल से तेइस तेइस दो जोज्याच वाइस को निकला हूँ और हाँ